अस्सलाम viewers, मैं Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. इस वीडियो में capital smart city में आपको जिन प्रोडक्ट के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा उस प्रोडक्ट का नाम है लेक व्यू कमर्शियल्स। ये कमर्शियल सोसाइटी ने आज से तकरीबन छः से सात माह पहले लॉन्च किए थे और इन कमर्शियल्स की अच्छी बात ये थी कि इन कमर्शियल्स को ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट पे विद पोजेशन ऑफर किया गया था। यहाँ पे दो साइज़ के प्लॉट हैं, चार मरला कमर्शियल और आठ मरला कमर्शियल्स। अब चार मरला कमर्शियल जो है यहाँ पे वो लेक फेसिंग कमर्शियल हैं और जो आठ मरला कमर्शियल फेसिंग है वो गोल्फ कोर्स फेसिंग है। अब इन दोनों कमर्शियल प्लॉट्स की अच्छी बात यह है कि प्रीवियसली पाकिस्तान में आप कहीं भी सोसाइटी में देखें तो आपको जो इंस्टॉलमेंट पे कमर्शियल्स ऑफर होते हैं पोजेशन वाले, वहाँ पे आपको हमेशा साइजेस दो कनाल, चार कनाल, आठ कनाल जो करोड़ों रुपये में होते हैं वो ऑफर किए जाते हैं। यहाँ पे सिर्फ आपको एक करोड़ पचानवे लाख रुपये में ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट जो कि उनतालीस लाख रुपये बनती है, उनतालीस लाख पचास हज़ार। और दूसरी तरफ जो आठ मरला कमर्शियल है उसकी ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट सिर्फ पैंसठ लाख रुपये बनती है। और ये कमर्शियल जो हैं आठ मरला फेसिंग गोल्फ कोर्स हैं और चार मरला जो है फेसिंग लेक हैं। और सबसे अच्छी बात इन कमर्शियल्स की ये है कि इन कमर्शियल्स की लोकेशन, कि इन कमर्शियल्स को जहाँ पे लॉन्च किया गया है वो कितना सेंट्रल पॉइंट है capital smart city का। मैं अक्सर वीडियो में बात करता हूँ capital smart city का जीरो पॉइंट जो है वो गोल्फ कोर्स है, यानी गोल्फ कोर्स से आप तमाम रेजिडेंशियल डिस्ट्रिक्ट्स डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं उनका डिस्टेंस नोट कर सकते हैं कि कितना सेंट्रिक पॉइंट है। अब उस सेंटर पॉइंट के बिल्कुल सामने एक मरकज़ बनाया गया है जिस मरकज़ का नाम है लेक व्यू कमर्शियल्स। और ये लेक व्यू कमर्शियल्स जो हैं ये बिल्कुल चार सौ फुट रोड से भी एक्सेस पे हैं, मेन फ्रंट पे एक सौ अस्सी फुट रोड है और राइट साइड से जो रोड आता है उस रोड की विड्थ भी अस्सी एक सौ अस्सी फुट है। तो तीन साइड से surrounded by four hundred feet road, one eighty feet road, one eighty feet road and चौथी साइड से आपका लेक आता है और सामने वैसे ही गोल्फ कोर्स है। तो ये वजह है कि ये कमर्शियल जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अब जो मेंबर्स, ज़ाहिर सी बात है कि स्मार्ट सिटी के अंदर जो कमर्शियल्स अभी अवेलेबल हैं चार मरला आठ मरला, मोस्टली कमर्शियल्स ऐसे हैं जो आपको बैलेटेड मिलते हैं, पोजेशन में मिलते हैं, जो कैश में मिलते हैं। यहाँ पे इंस्टॉलमेंट की प्रोडक्ट आपको बहुत कम मिलती है, अगर मिलती है तो बैलेटेड नहीं होती, यानी उसको आपको फाइल खरीदते हैं, हवा खरीदते हैं, आपको नहीं पता होता वो फाइल ने कहाँ पर लोकेशन उसको मिलनी है। इस केस में आपको एक्चुअल प्लॉट नंबर भी पता है, यानी ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट अगर पैंसठ लाख रुपए देते हैं तो आठ मरले का कब्जे वाला प्लॉट गोल्फ कोर्स के सामने बिल्कुल आपको मिलेगा। ये आपको लोकेशन के साथ मिलेगा और लोकेशन के साथ साथ आपको डायरेक्टली अगर आप इसे पोजीशन अप्लाई करते हैं तो सोसाइटी की तरफ से अलाउड है कि आप अपने प्लॉट पे पोजेशन भी ले सकते हैं। तो ये बहुत पॉजिटिव बात है। अभी कमर्शियल क्यों इंपॉर्टेंट है कि कमर्शियल की आपकी तीन साइड्स होती हैं कि पहली बात, कमर्शियल ज़्यादा वैल्यूएबल तब होता है जब उस कमर्शियल पर ज़्यादा फुटफॉल आता है, यानी उस कमर्शियल के आसपास ज़्यादा लोग आते हैं, ज़्यादा लोग वहाँ पे मूव करते हैं, ज़्यादा फुटफॉल होता है, तो उस कमर्शियल में जो शॉप्स बनती हैं उनकी वैल्यू ज़्यादा होती है, उनकी रेंटल वैल्यू एक्सट्रीम होती है। इस केस में आठ मरला कमर्शियल जो मेन रोड वाले जो प्लॉट्स हैं उन प्लॉट से बिल्कुल सामने गोल्फ कोर्स के जो प्रीमियम विलाज हैं वो लॉन्च किए जाएंगे। अब वो विलाज की जो फुटफॉल है वो भी यहाँ पे आएगा। इन कमर्शियल्स के इस मरकज़ के लेफ्ट साइड पे अगर देखें तो जी ब्लॉक के साथ तकरीबन आपके थर्टी के आसपास प्लॉट्स हैं, जो ट्वेंटी प्लस कनाल का एक प्लॉट है जो कमर्शियल हाई राइज होगा। जैसा कि आपको हार्मनी हाइट्स के नाम से एक बिल्डिंग मिलती है, ट्वेंटी टू कनाल की बिल्डिंग है, ट्वेंटी टू कनाल का प्लॉट है, सेम इसी तरह यहाँ पे भी हाई राइज अपार्टमेंट के प्लॉट हैं कमर्शियल के बिल्कुल साथ सेक्टर जी की बैक साइड पे। अब वो जो प्लॉट्स हैं उनका फुटफॉल भी इसी कमर्शियल मरकज़ को मिलेगा। And number three, right side पे जो हार्मी पार्क सॉरी जो executive block है, executive block के अंदर इस वक्त तकरीबन 200 के आसपास पाँच मरला के विलास जो हैं वो सितंबर से पोजेशनेबल हो जाएंगे। और इसके आस, इसके अलावा तकरीबन 1500 प्लॉट ऐसा है executive block में पाँच मरले का जिनका पोजेशन इस वक्त रेडी है, जो आपको कुछ बैकग्राउंड में नज़र भी आ रहा होगा, जहाँ मस्जिद भी रेडी है, जहाँ पार्क भी रेडी है, स्कूल भी रेडी, स्कूल तो इस ब्लॉक में नहीं है लेकिन ईस्ट ब्लॉक में है, लेकिन स्कूल पे कंस्ट्रक्शन हो रही है। उसके अलावा विलास रेडी हैं और बाकी जो आपकी ओवर हेड वाटर टैंक वो भी रेडी है। तकरीबन सोसाइटी की तरफ से जो अम्यूनिटीज़ हैं वो तमाम के तमाम उस ब्लॉक में कंप्लीट है। तो ओवरऑल देखा जाए तो इस कमर्शियल की लोकेशन बहुत अच्छी बनती है और इस कमर्शियल के साथ साथ आपको जो सबसे ज़्यादा कह लें कि जो पेमेंट का मोड है, यानी कि आपको जो पेमेंट करनी है वो लमसम पे नहीं करनी। लमसम अगर आप पे करते हैं तो डेफिनेटली आपके पास इतना कैश हो तो आप डेफिनेटली ले सकते हैं, लेकिन आपके पास चूँकि कैश नहीं है, कैश की शॉर्टेज अगर हो, आपके पास कैश कंस्ट्रेंट्स हों, तो आप डेफिनेटली ट्वेंटी परसेंट पे वही प्रोडक्ट ले सकते हैं जो इंडिविजुअल किसी ने चार करोड़ की बाय करनी है कैश पे, उसको भी वही एडवांटेज मिलना है कि प्लॉट कैश पर खरीदेंगे तो कब्जा मिल जाएगा। यहाँ पर क्या है कि आपको ट्वेंटी परसेंट पर कब्जा मिल जाएगा, आप कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करते हैं, आप बेसमेंट की दो दुकानें और ग्राउंड फ्लोर की दो दुकानें बेचें तो आपके प्लाजे की कीमत यानी कि जो कंस्ट्रक्शन होनी है उसकी प्राइस प्लस उसके साथ साथ आपको जो प्लॉट की कीमत है वो निकल आती है। तो दो फ्लोर से आपकी कीमत निकल आएगी, ऊपर वाले जो फ्लोर्स हैं वो डेफिनेटली आपके पास प्योर आर ओ आई होगा, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, कि आपने जो इन्वेस्टमेंट की होगी उसके ऊपर आपका रिटर्न साबित होगा। राइट साइड पे सामने आपको गोल्फ कोर्स के प्लॉट्स नजर आ रहे हैं। ये गोल्फ कोर्स के जो प्लॉट्स हैं इनकी प्रॉपर जो लेवलिंग है वो मुकम्मल हो चुकी है। अभी यहाँ पे प्रॉपर विला की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होनी है। एक अच्छी बात क्या है कि एक सौ अस्सी फुट रोड से राइट साइड पे जो आपको जहाँ पे कुछ मिट्टी के कुछ छोटे छोटे ढेर नज़र आ रहे हैं, इस एरिया का नाम है, इस ये गोल्फ कोर्स का एक्सटर्नल रोड है जिसकी विड्थ जो एक सौ बीस फुट है। इस रोड ने एक सौ अस्सी फुट रोड से जब मैच करना है तो डेफिनेटली एक सौ बीस प्लस एक सौ अस्सी तीन सौ फुट का रोड बन जाता है। तो एक, एक कमर्शियल प्लॉट आठ मरला जिसकी वर्थ हो, जिसके सामने एक सौ अस्सी फुट का एक रोड हो, एक सौ बीस फुट का एक रोड हो, और दूसरी सबसे बड़ी बात के सामने seventy six feet, seventy six feet की कमर्शियल लेन हो जो आपको सामने नज़र भी आ रही है। एक सौ अस्सी फुट रोड से लेफ्ट साइड पर जहाँ पे पार्किंग स्टार्ट होती है, ये कमर्शियल लेन आपकी प्लॉट में आती है। तो आपके प्लॉट के सामने तकरीबन थ्री सेवेंटी सिक्स फीट की वाइड बुलेवर्ड बनती है, जो कि मेरे ख्याल में अपनी मिसाल आप है। इस वक्त हम स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली वो इस पॉइंट के हवाले से है। ये जो पॉइंट मैं अभी वीडियो में मार्क कर रहा हूँ। अब जैसे मैंने पहले बात की थी कि जो गोल्फ कोर्स है वो capital smart city का जीरो पॉइंट है, यानी कि ये सेंटर पॉइंट है। इसके अपोजिट साइड पे नॉर्थ साइड पे आपका रेजिडेंशियल डिस्ट्रिक्ट है ओवरसीज़ ईस्ट, जिसमें तकरीबन कम से कम भी बीस से पच्चीस हज़ार प्लॉट्स होंगे। राइट साइड पे overseas prime वन, इसमें भी तकरीबन बीस से पच्चीस हज़ार प्लॉट होंगे। अगर आप इसकी वेस्ट साइड पे देखते हैं तो यहाँ पे overseas central तकरीबन पैंतीस से चालीस हज़ार प्लॉट होंगे। और बैक साइड पे executive block, executive block में राइट now develop B और सी और डी ब्लॉक है, बाकी डी ब्लॉक अभी डेवलप हो रहा है। बाकी यहाँ पे जितने प्लॉट्स हैं डेफिनेटली अगर काउंट करें तो तकरीबन यहाँ पे बीस से पच्चीस हज़ार प्लॉट यहाँ पे होंगे। तो एक लाख घरों की सराउंडिंग में सेंटर में जो मरकज़ आता है गोल्फ कोर्स के सामने, उस मरकज़ का नाम है लेक व्यू कमर्शियल। अब इस मरकज़ की अगर बात करें स्पेसिफिकली कि इसकी अच्छे और पॉजिटिव पॉइंट क्या बनते हैं, सबसे पहले कि ये जो कमर्शियल आपने वीडियो सारी देखी है, इस कमर्शियल की मैं चार साइड्स की बात करता हूँ। पहले मैंने आपको गोल्फ कोर्स की बताया है, इसका अब मरकज़ का बताता हूँ।
मरकज़ के सामने स्पेसिफिकली जो बड़ा रोड है, ये रोड आता है आपका 247 फीट वाइड, जिसमें 67 फीट का आप ये कमर्शियल का रोड आता है, 180 फीट वो आपका आता है मेन बुलेवर्ड आता है, तो 247 फीट आपकी यहाँ पे विड्थ बन गई। अब इस विड्थ के बाद आपका 120 फीट रोड का ये भी आता है। तकरीबन आपके पास टोटल जाकर जो विड्थ बनती है तो बनती है 367 फीट का रोड बनता है, तकरीबन पौने चार सौ फुट का रोड है। अब पौने चार सौ फुट का रोड कमर्शियल फेसिंग रोड है, तो आप उससे से अंदाज़ा लगा सकते हैं ये इस कमर्शियल की लॉन्ग रन में जाके वर्थ क्या बनेगी। ये इसके सामने अभी एग्जिस्टेंट रोड जो है, यानी कि फॉर एग्जांपल मैं अगर कमर्शियल प्लॉट की पार्किंग से एग्जैक्ट डिस्टेंस लगाऊं अपोजिट साइड के, जहाँ पे end to end wall to wall distance होता है, तो ये कमर्शियल प्लॉट है। बेसिकली ये जो आपको स्ट्रीट नज़र आ रही है कमर्शियल की पार्किंग है, तो यहाँ से कमर्शियल प्लॉट स्टार्ट होता है। इस कमर्शियल प्लॉट से आप जाते हैं इस पार्ट तक, ये ज़ीरो पॉइंट वन किलोमीटर जो रोड आपको नज़र आ रहा है, फीट्स में देखते हैं तकरीबन वही बात साढ़े तीन सौ फीट का डिस्टेंस है। ये मैं अप्रॉक्सीमेट मेजर कर रहा हूँ, ये एग्जैक्ट ज़ाहिर सी बात है जब आप मेजर करेंगे तो डिफरेंट होगा, लेकिन 350 फुट की आपकी डिस्टेंस है। 350 फुट के रोड के ऊपर आपको प्लॉट मिल रहा है, और वो भी ट्वेंटी परसेंट पेमेंट पे with possession, commercial plot facing golf course. इससे बेटर अपॉर्चुनिटी किसी के पास हो तो मुझे लाजिम बताए, लेकिन इससे बेटर अपॉर्चुनिटी मेरे ख्याल में पाकिस्तान में किसी के पास नहीं हो सकती। अब इस कमर्शियल की अगर सामने वाली साइड की बात करें तो चार कनाल, दो कनाल, एक कनाल, एक कनाल और चार कनाल के विलाज हैं, दो कनाल सॉरी। ये जो विलाज हैं सारे गोल्फ कोर्स की प्रीमिसेस में आते हैं, और गोल्फ कोर्स की प्रीमिसेस में विलाज जो हैं उनका ये एग्जिट पॉइंट है और यहाँ से एक्सेस लेके वो यहाँ पे आएंगे, तो इनका मरकज़ जो है वो ये बनता है। ये छोटी क्लास टी मार्केट के प्लॉट्स हैं। अब इन मरकज़ के लिए जितनी यहाँ पे बिजनेस एक्टिविटी जनरेट होगी, पॉश बिजनेस एक्टिविटीज़, यानी कि जो पॉश रेस्टोरेंट्स हैं, जैसे आप लाहौर में जाते हैं डिफेंस राया में, तो जैसे वहाँ पे आपको पॉश एक्टिविटी मिलती है वहाँ के राया कमर्शियल में, सेम यहाँ पे पॉश एक्टिविटी आपको यहाँ पे मिलेगी। बड़े बड़े ब्रांड्स होंगे तो आपका जो कमर्शियल होगा उसमें जो शॉप्स होंगी बहुत अच्छी रेंटल वैल्यू लेंगी इस पॉइंट से, फेसिंग गोल्फ कोर्स होने की वजह से। अब ये पॉइंट आ गया पहला, ये आपकी नॉर्थ साइड है, ऊपर वाली साइड। अगर ईस्ट साइड पे देखते हैं तो एक सौ अस्सी फुट का रोड आता है पहले, एक सौ अस्सी फुट रोड के बाद आपके रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं। यहाँ पे तकरीबन आपके इस ब्लॉक के अंदर दो हज़ार से पच्चीस सौ प्लॉट आता है पाँच मरले का, जिनमें से आपको ये विलास बने हुए ऑन ग्राउंड नज़र आ रहे हैं। फिजिकली विटनेस करना चाहें साइट पे तो ये विला सोसाइटी ने बनाए हुए हैं, और ये वाला विला हो गया, ये विला इधर मेन रोड पर बन रहा था, ये वाला विला, ये वाले विलाज ये सोसाइटी, ये मेंबर्स खुद बना रहे हैं। ये ओवर वाटर टैंक, ये साथ मस्जिद, ये सोसाइटी की तरफ से यहाँ पे ये कंस्ट्रक्शन खुद की गई है। ये विलास, ये विलास मेंबर खुद बना रहे हैं। तो इस साइड को भी आप अच्छा कवर कर लेते हैं आप कि इस साइड पे भी बहुत अच्छी फुटफॉल आने की उम्मीद है। अब आते हैं जी इसकी वेस्ट साइड पे। अब वेस्ट साइड पे देखते हैं तो ये जो 400 फुट रोड के ऊपर रेजिडेंशियल ब्लॉक है, इनको भी यहाँ पे एक्सेस है, यानी अगर आप इन यहाँ के जो मेंबर्स हैं वो यहाँ से अंदर आके यहाँ पे आ सकते हैं, बट इन पे डिपेंडेंट नहीं है ये मरकज़, क्योंकि इनके पास 400 फुट रोड वाले कमर्शियल की एक्टिविटी भी है। डेफिनेटली कोई बड़ा ब्रांड आ गया तो डेफिनेटली यहाँ पे ज़्यादा रश होगा, लेकिन वो एक बात की बात है। इन प्लॉट को जो सही चीज़ इंपैक्ट करेगी वो ये वाले प्लॉट्स हैं। अब ये ground plus twenty, ground plus thirty के जो हाई राइज अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स होगा, अब इमेजिन करें यहाँ पे कम से कम भी ज़्यादा ना अपार्टमेंट बने, लेट्स से ग्राउंड प्लस ट्वेंटी की बिल्डिंग में आपको तकरीबन पंद्रह से बीस हज़ार अपार्टमेंट जब इस एरिया में मिलेगा तो इनका सारा फुटफॉल यहाँ कैरी करेगा। तो आपको इस साइड से, तीन साइड से बहुत ज़्यादा अच्छी मैसिव एक्टिविटी मिलती है इस लोकेशन के ऊपर। और बैक साइड पे चार मरला कमर्शियल के वैसे लेक है, तो जो लोग रेस्टोरेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहते हैं उनके पास ये सारी स्पेस एक्स्ट्रा लैंड में आती है और एक्स्ट्रा लैंड में डेफिनेटली आप आउटडोर सेटिंग के लिए उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम बात करें इसकी जी साउथ साइड पे, तो बैक साइड पे सेक्टर ई आता है, बीच में 160 फुट का रोड, 100 फुट का रोड है, 100 फुट के रोड बाद सेक्टर ई है लेक के बाद, तो यहाँ से फुटफॉल आने के चांसेस हैं। ये देखें, ये रोड से यहाँ से भी एक्सेस लेके आ जा सकता है और इस रोड से यहाँ से भी एक्सेस लेके आया जा सकता है इस पॉइंट पे। तो ये हो गया सेंट्रल कमर्शियल की बात। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये सारी एक्टिविटी नहीं है, सबसे बड़ी एक्टिविटी है जो पाँच वक्त दिन में जिन जहाँ पे फुटफॉल आना है। अब capital smart city में दो सौ बावन कनाल की मस्जिद बन रही है जो सेंट्रल जामिया मस्जिद है। अब सेंट्रल जामिया मस्जिद में दो सौ सत्तर, दो सौ बावन कनाल, two fifty two point seven zero ये कनाल का जो एरिया की मॉस्क होगी। इमेजिन करें कि जितना फुटफॉल है यहाँ से आएगा। ये सामने बैंक्वेट हॉल भी है, ये फुटफॉल सारा जब यहाँ से मरकज़ को देखेगा तो डेफिनेटली मरकज़ में हाई राइज बिल्डिंग होती हैं, तो यहाँ पे फुटफॉल बहुत अच्छा कैरी करेगा। तो मेरा ख्याल है कि मोस्ट आइडियल लोकेशन है फॉर these commercial, और यहाँ पे प्लॉट्स आपको ट्वेंटी परसेंट पेमेंट के साथ अवेलेबल हैं। अब अगर डिस्टेंस की बात करें from the main M two motorway interchange, मैं मास्टर प्लान में इसको हाईलाइट करता हूँ कि उसके इंटरचेंज से डिस्टेंस कितना है, क्योंकि ये अभी अगर आज की डेट में आप जाते हैं साइट पे तो फिजिकली इस पॉइंट तक आप फिजिकली जाके विटनेस कर सकते हैं कि यहाँ पे इस वक्त स्टेटस क्या है। अगर मैं इंटरचेंज से रोड वाइज आता हूँ तो साढ़े तीन किलोमीटर, यानी कि प्रॉपर कारपेट रोड होगा। आज की डेट में चूँकि रोड्स पे अभी तक कारपेटिंग नहीं हुई हुई तो आपको जो रोड मिलता है मैं उसका भी डिस्टेंस मेजर कर देता हूँ। इस पार्ट से देखिए तकरीबन आपका सवा तीन किलोमीटर का रास्ता बनता है, जो कि मेरा नहीं ख्याल कि ज़्यादा रास्ता बनता है एम टू मोटरवे से। इंटरचेंज से साढ़े सवा तीन किलोमीटर अंदर आके गोल्फ कोर्स फेसिंग मेन सामने two forty seven feet road, और उसके अलावा लेफ्ट साइड पे चार सौ फुट रोड, राइट साइड पे एक सौ अस्सी फुट रोड, और इसके अलावा बिल्कुल जिसने भी स्मार्ट सिटी में आज की डेट में आना है उसके पास कोई और रास्ता नहीं है इस रास्ते को क्रॉस किए बगैर। यानी आज के बाद अगर आप स्मार्ट सिटी में विजिट करते हैं पर्सनली तो आपको ऑन ग्राउंड आने के लिए इस एरिया से गुजरना मजबूरी है। तो फ्यूचर में अगले लेट से जी जितने साल भी देखते हैं तो यहाँ से हर बंदे का गुजर बसर होना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये उस रोड पर वाक़ है जहाँ पे जो chakri road को मेन मिलाता है एम टू मोटरवे इंटरचेंज से। तो chakri road पर जितनी सोसाइटीज़ होंगी <coughs> लेटर स्टेज पे जाके लेट से वो स्मार्ट सिटी इंटरचेंज यूज़ करना चाहते हैं तो उन्होंने chakri road पे यहीं से एंटर होना है। ये एक सौ अस्सी फुट रोड है, यहाँ से एंटर होकर प्रॉपरली आप इस पार्ट पे आएंगे, इस ब्रिज पे, और ब्रिज को क्रॉस करेंगे तो ये मरकज़ है, कमर्शियल मरकज़, लेक व्यू कमर्शियल का। अब इस मरकज़ से जब गुजरेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी उतनी ही ज़्यादा जनरेट होगी, क्योंकि इंटरचेंज से कनेक्टिविटी तक आपको जाने के लिए आप chakri road पर लेट से जैसे ब्लू वर्ल्ड है, फैसल टाउन है, जितनी भी सोसाइटीज़ आती हैं उन लोगों ने जब यहाँ से गुजरना है तो इमेजिन करें यहाँ पे फुटफॉल जो होगा कितना मैसिव होगा। ये मैं सारी बातें कर रहा हूँ, ये based on facts and figure कर रहा हूँ, ये हवा में बातें नहीं कर रहा, ये आपके सामने actual on ground existent form में ये सारी प्रोडक्ट जो है वो आज की डेट में मौजूद है।
So this was it from today. अगर आप capital smart या लाहौर स्मार्ट में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो एक नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।